नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अभिषेक चौधरी। Gyan Niti toward success YouTube channel पे आपका स्वागत है। USA ने यूरोपियन देशों के जासूसी की है और इसमें Denmark ने USA की मदद की है। एक रिपोर्ट पब्लिश हुआ है जिसमें Denmark ने अपने पड़ोसी देश जैसे कि Denmark, नॉर्वे हो गया, स्वीडन हो गया, Germany हो गया और फ्रांस, इन सब देशों के नेताओं के ऊपर जासूसी करने में USA की मदद की है। किस प्रकार की ये मदद की गई, ये मदद Denmark ने क्यों किया, अमेरिका को अपने फ्रेंडली देश की जासूसी करने की क्या ज़रूरत है, इन सभी पॉइंट को आइए डिटेल में डिस्कस करते हैं। एक न्यूज़ प्रकाशित हुई थी कुछ दिन पहले, USA का जो NSA है, spying law, Denmark accused of helping USA spy on European official. मतलब Denmark ने हेल्प किया था USA स्पाई को अदर कंट्रीज़ के ऊपर स्पाई करने के लिए, यूरोपियन कंट्रीज़ के ऊपर। USA spied on Merkel and other Europeans through Danish cable broadcast DR। आइए इस खबर को हम डिटेल में देखते हैं। Denmark की जो सीक्रेट सर्विसेज हैं उन्होंने USA के NSA के जो नेशनल सिक्योरिटी सर्विस है, उन्होंने यूरोपियन पॉलिटिशियन के ऊपर जैसे कि जर्मन चांसलर हो गया, वहाँ के एंजेला मार्कल जर्मन चांसलर इनका मार्कर हो गया, वहाँ के प्राइम मिनिस्टर, राष्ट्रपति, इनके ऊपर 2012 से लेकर 2014 तक सर्विलेंस हुआ था। ये Denmark की कंट्री की सीक्रेट सर्विस है, वहाँ के क्या कहते हैं गवर्नमेंट को 2015 में ही ये सब पता चल गया था कि ऐसी कोई एक्टिविटी चल रही है हमारी कंट्री के द्वारा, USA के हम हेल्प कर रहे हैं, हमारी सीक्रेट सर्विस USA के सीक्रेट सर्विस को हेल्प कर रही है, ये पता चल गया था 2015 में ही। बट Denmark ने इसको जारी रखा और ये स्पाई यूएस जो है करीब 5-6 साल से रेगुलर कर रहा था यूरोपियन कंट्री के लीडर के ऊपर। इसमें Denmark के जो सीक्रेट सर्विस है FE, उन्होंने USA के NSA के साथ मिलके ये पर्टिकुलर जो है Spying किया है। इसमें Germany, France, Sweden and Norway, इन कंट्रियों के लीडर्स के ऊपर ये Spying किया है इन लोगों ने। ये 2015 में ही उनके इंटेलिजेंस को पता चल गया था, डेनिश डिफेंस इंटेलिजेंस सर्विस को, कि NSA का रोल क्या है इसमें, क्या पार्टनरशिप के साथ Denmark फॉरेन इंटेलिजेंस यूनिट इसमें इन्वॉल्व है। ये 2015 में ही उनको पता चल गया था Denmark की गवर्नमेंट को, बट उन्होंने उस समय कुछ भी नहीं किया। Denmark जो है यूएस का क्लोजली अलायंस है और इसमें क्या होता क्या है कि जो भी डिजिटल, ये सारा Spying जो है डिजिटल बेसिस पे हो रहा था, डिजिटल के माध्यम से हो रहा था।
इसमें आप देखिए, जैसे ये वर्ल्ड का जो केबलिंग है, जो भी हमारा इंटरनेट आता है ये सी के ऊपर जो केबल रहता है उनके थ्रू ही आता है। तो ये देखिए, ये नॉर्थ अमेरिका है और यहाँ पे यूरोपियन यूनियन के कंट्रीज़ है। तो ये जितने भी केबल्स हैं USA से और यूरोपियन यूनियन के ये केबल्स मिले हुए हैं। तो यहाँ पे जो भी कंट्रीज़ हैं वो सारे नॉर्वे के थ्रू ही इनको ये केबल दिया जाता है, इंटरनेट केबल के प्रोवाइड किया हुआ है। तो क्या होता है, ये जो भी स्टेशंस हैं, लैंडिंग स्टेशंस बोलते हैं उनको, जहाँ पे ये रहता है। ये देखिए, ये बड़ा है, ये फ्रांस हो गया, यहाँ नॉर्वे हो गया, यह Germany है, तो यहाँ पे ये Denmark है, ठीक है। तो ये जो वाइट वाइट दिखा रहा है ना आपको, वाइट कलर के जो सर्किल है, ये है लैंडिंग स्टेशंस। मतलब ये वायर जो है, ये वायर जाके इस पर्टिकुलर कंट्री पे एक पर्टिकुलर स्टेशन पे मिलेगा। उस स्टेशन के बाद फिर अदर कंट्रीज में या अदर लोकेशन पे ट्रांसमिट किया जाता है इस वायर के थ्रू इंटरनेट को। तो क्या है, नॉर्वे से होके ये सारी इंटरनेट की सेवाएं जो है वो अदर कंट्री में जाती है, जो आसपास की कंट्रीज में। तो Germany में भी कुछ लाइन्स जाती हैं, नॉर्वे में भी कुछ लाइन्स जाती है, फ्रांस में भी कुछ लाइन्स जाती है। तो इस तरह से सारे कंट्रीज़ में, Europ के मैक्सिमम कंट्रीज़ में ये लाइंस जाती है। तो इस स्टेशन का यूज करके USA के NSA ने Spying स्टार्ट करी स्वीडन, नॉर्वे, Germany के ऊपर और फ्रांस के ऊपर, उनके लीडर्स के ऊपर। तो यूएस NSA actually क्या करता है, जो भी ये लाइंस में डाटा जाता है, वायर्ड में जो भी डिजिटलाइज डाटा जाता है, उस डाटा को पहले अच्छे से फिल्टरिंग की जाती है वो मोबाइल नंबर के थ्रू। इसको हम देखते हैं डिटेल्स में। USA के NSA ने जो ये ऑपरेशन चलाया था, ऑपरेशन का नाम था done hammer. Done hammer operation के थ्रू NSA ने क्या किया, telephone numbers और politician as search parameter. Search parameter में उन्होंने क्या किया, जितने पॉलिटिशियन वगैरह थे जिनके ऊपर इनको स्पाई करना था, जो लीडर्स के ऊपर, उनके फ़ोन नंबर को इन्होंने सर्च पैरामीटर में डाल दिया और उस सर्च पैरामीटर के थ्रू इन्होंने सारा इन्फॉर्मेशन गैदर करने की कोशिश की। इसमें क्या होता है, जैसे मान लीजिए Germany के चांसलर है, वो किसी से बात कर रहे हैं, एंजेला मर्केल जो है वो किसी से बात कर रही है, नेट पे कुछ सर्च कर रही है, यूट्यूब में कोई वीडियो देख रही है, तो इस तरह की इन्फॉर्मेशन वाइड के थ्रू ही जाती है। तो इंटरनेट के वाइड जो है उनके थ्रू ये इन्फॉर्मेशन पास होती है, ये अलॉन्ग विथ टेलीफोन नंबर, मतलब टेलीफोन नंबर के साथ जाती है इन्फॉर्मेशन, जो डाटा जाता है ट्रांसमिट होता है। तो उस डाटा में क्या होता है, टेलीफोन नंबर से इन्होंने क्या किया, सर फिल्टरिंग लगा दी और फिल्टरिंग लगा के इन्होंने वो सारे इन्फॉर्मेशन गैदर कर लिया। जो इस ऑपरेशन में जो सॉफ्टवेयर यूज कर रहे थे उनका नाम था XKeyscore। XKeyscore NSA ने ही डेवलप किया था खुद के यूज के लिए। ये एनालिसिस सॉफ्टवेयर था। इस सॉफ्टवेयर के थ्रू NSA ने सारे इन्फॉर्मेशन को गैदर करने की कोशिश करी। NSA intercept both calls, texts and chat messages to telephone. मतलब टेलीफोन में जो भी आप बात कर रहे हैं, जो भी वो यूरोपियन लीडर बात कर रहे थे, जो टेक्स्ट मैसेजेस ट्रांसमिट हो रहे थे, एक दूसरे से टेक्स्ट मैसेज पे जो भी ये लोग बात कर रहे थे आपस में, ये सारा इंटरसेप्ट किया जा रहा था इस पर्टिकुलर सॉफ्टवेयर के थ्रू और एनालिसिस ये एनालिसिस सॉफ्टवेयर के थ्रू ये सारा कुछ ये डाटा फिल्टर करके ये लोग निकाल रहे थे। इसमें क्या हो रहा था कि जो भी इंटेलिजेंस की रिपोर्ट थी वो सारा USA अपने NSA के थ्रू गैदर करके यूज़ कर रहा था। एक लीक हुआ था एक डॉक्यूमेंट जो ये 2013 में ये जो थे एडवर्ड स्नोडेन ने एक डॉक्यूमेंट लीक किया था जिसमें ये बताया गया था कि यूएस के NSA जो हैं वो बहुत Spying कर रहे हैं अपने ही कंट्री के लोगों के ऊपर, अदर कंट्रीज़ के ऊपर। अब अभी क्या है, एडवर्ड स्नोडेन जो है ना यूएस में नहीं है, उनको रसिया में असलाइम मिल गया है, वो USA में नागरिकता लेके रह रहे हैं मास्को में। उस टाइम पे यूएस ने ये कहा था कि ये Spying करना ज़रूरी है हमारे फ्रेंडली कंट्रीज़ के ऊपर, जो मित्र राष्ट्र हैं हमारे, और अपने कंट्री में सुरक्षा सिक्योरिटी कंसर्न को लेकर ये लोग कह रहे थे यूएस के गवर्नमेंट कि ये ज़रूरी है Spying करना। तो उस टाइम पे तो ये एडवर्ड चले गए थे, बट इन्होंने एक डेनिश डिफेंस इंटेलिजेंस जो सर्विस लॉन्च हुआ था 2014 में, उसके कंसर्न में इन्होंने डॉक्यूमेंट लीक कर दिया बहुत सारे, तो जिससे ये खुलासा होके आया कि एक अलग ही Spying का चल रहा है Europ कंट्रीज़ में। डेनिश मिनिस्टर ऑफ डिफेंस जो 2019 में वहाँ की गवर्नमेंट चेंज हुई तो नए मिनिस्टर जो है ट्राइन ब्रामसेन जो है, इन्होंने इसके ऊपर एक्शन लेना स्टार्ट किया और इन्होंने एक इन्वेस्टिगेशन डाला Denmark में अपने क्या कहते हैं सिक्योरिटी का एजेंसीज के ऊपर, और ये पता लगाया कि ये सच में हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो इनको ये पता चला डेनिश डिफेंस मिनिस्टर को अगस्त 2020 में कि ये Spying चल रही है। तो उन्होंने उस वक्त कहा था कि ये हम एक्सेप्ट नहीं करेंगे कि हमारे फ्रेंडली कंट्री के ऊपर और हमारा यूज़ करके यूएस इस तरह का Spying कर रहा है। तो उस टाइम पे इन्होंने क्या किया, अपने जो सिक्योरिटी हेड थे उनको, head of defence intelligence services उनके हेड थे, उनको सस्पेंड कर दिया। 3 अदर ऑफिशियल्स को भी, हम जो हायर रैंक के ऑफिसर्स थे उनको भी इन लोगों ने उस टाइम पे सस्पेंड कर दिया था। Denmark के गवर्नमेंट ने जो इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट करवाया था उसमें ये पता चला था 2012 से लेकर 2014 तक NSA और डेनिश इंफॉर्मेशन केबल का स्पाई का यूज़ करके, केबल्स के Spying का यूज़ करके NSA ने Sweden, Norway, France and Germany के ऊपर Spying की है, जिसमें Germany के foreign minister Frank Walter Steinmeier and former German opposition leader उनके ऊपर भी इन लोगों ने स्पाई किए हैं।
अब इससे ये पता चला कि Danish defence minister decline to comment on it report build told to broadcast that the, मतलब उन्होंने इसको बंद करवा दिया। System evidence dropping to close allies in unacceptable, मतलब वो कह रहे हैं कि कोई सिस्टम का यूज़ करके, क्योंकि NSA ने USA ने Denmark के थ्रू एग्रीमेंट करके, NSA USA की सिक्योरिटी एजेंसी है और Denmark की सिक्योरिटी एजेंसी मिलके ये पर्टिकुलर सिस्टम सिस्टमेटिकली इनके ऊपर Spying कर रहे थे। तो ये इनका कमेंट आया कि सिस्टमेटिकली ये जो Spying हो रही है जो हमारे क्लोज अलायंस है उनके ऊपर, ये हम एक्सेप्ट नहीं करेंगे, या ये अनएक्सेप्टेबल है। आप ये कहेंगे कि उस टाइम पे USA जो यूज़ कर रहा था उसमें जो बाइडन का क्या रोल है, जो बाइडन तो उस वक्त प्रधानमंत्री भी नहीं थे, बट उस टाइम की जो गवर्नमेंट थी ओबामा की, जो ओबामा राष्ट्रपति थे, उस ओबामा के गवर्नमेंट के अंदर ये वाइस प्रेसिडेंट थे उस टाइम पे। तो इन्हीं के अंदर ये जो बाइडन के अंदर ही ये पूरा ऑपरेशन चल रहा था। तो ये देखिए मिस्टर स्नोडेन कह रहे हैं यहाँ पे, US president Joe Biden is being deeply involve in the scandal for the first time around Mister Biden was US vice president at that time the reported surveillance took place. जिस समय सर्विलेंस स्टार्ट किया गया था उस समय जो बाइडन जो है वाइस प्रेसिडेंट थे, तो इनके अंदर ही ये पूरा ऑपरेशन चल रहा था। अब ये ऑपरेशन जो चल रहा था सीक्रेट ऑपरेशन जो NSA और Denmark के सिक्योरिटी एजेंसी कर रहे थे, इसमें Denmark का क्या फ़ायदा है? Denmark का फ़ायदा ये हो सकता है मेरे हिसाब से कि NSA ने कहा हो या USA ने कहा हो कि जो भी यहाँ पे फाइंडिंग निकलता है वो हम आपके साथ शेयर करेंगे, आपके ऊपर कोई टेररिस्ट अटैक होता है या कुछ इलीगल एक्टिविटीज़ होती है तो हमें इन्फॉर्मेशन मिलता है तो हम आपके साथ शेयर करेंगे। और USA को क्या फ़ायदा है, USA अपने फ्रेंडली कंट्रीज़ के ऊपर स्पाई करने से क्या उनको बेनिफिट होने वाला है? तो वो ये एक हाइपोथेटिकल सोच ले सकते हैं कि Germany के वाइस चांसलर या चांसलर जो है अगर कुछ डिसीजन लेते हैं या फिर किसी अपने अदर फ्रेंडली कंट्रीज के साथ डिस्कशन करते हैं फ़ोन पे, बाय चैट या फिर इंटरनेट का यूज़ करके, कैसे भी टेक्स्ट मैसेज के थ्रू कैसे भी अगर यूज़ करते हैं और इनको पता चलता है, तो इनको ये स्ट्रेटजिकल डिसीजन लेने में कि मतलब Germany का स्टैंड क्या होगा, चाहे वो यूएन में हो या अदर मीटिंग के अंदर हो, जो भी अदर कम्युनिटी वगैरह बनी है, G7 वगैरह है, इस समय इनका क्या स्टैंड होने वाला है, ये क्या सोचते हैं आपस में, आपस के लीडर्स के साथ इनकी क्या बातचीत हो रही है उस पर्टिकुलर टॉपिक पे। तो ये इन्फॉर्मेशन के अंदर यूएस को पहले से हो जाता था, उनको एक आइडिया लग जाता था कि अब यूएस Germany किस तरह से एक्ट करेगा उस पर्टिकुलर मीटिंग में या उस पर्टिकुलर इवेंट के ऊपर इनका क्या रिएक्शन आने वाला है या किस तरह से इनका डिसीजन होगा। ये सब USA को डिप्लोमेटिकली पहले से पता चल जाता था। ये डिप्लोमेटिकली बहुत हेल्प करता था यूएस को ये इन्फॉर्मेशन गैदर, ये एक्चुअली इन्फॉर्मेशन गैदर करते थे, Spying करके पूरा इन्फॉर्मेशन गैदर करते थे और उसका यूज़ ये डिप्लोमेटिकली तरीके से करते थे। बट अब क्या हो रहा है कि Denmark की गवर्नमेंट ने तो इसको डिनाई कर दिया है कि अब हम नहीं करेंगे, और अब इसके ऊपर जो फाइंडिंग निकल के आ रही है वो USA Denmark के लिए बहुत ही निगेटिव है, क्योंकि Denmark ने अपने नेबर कंट्रीज़, वो तो अपना नेबर को बदल नहीं सकते हैं अब Denmark, तो उनके जो नेबरिंग कंट्रीज है उनके ऊपर उन्होंने Spying, USA ने Spying की और Denmark ने इसको उस टाइम पे अलाउ किया था, तो Denmark के ऊपर एक थोड़ी निगेटिव इम्पैक्ट पड़ेगी। अब देखिए ये हाइपोथेटिकल थॉट है कि अब ये लीगल है या इलीगल है, आप क्या सोचते हैं, मतलब किस तरीके से सोचते हैं, ये एथिकल चीज़ें भी हैं इसमें। तो ये इलीगल तो नहीं है, ये कहीं भी Denmark की कंपनीज या स्पाई कंट्रीज जो भी स्पाई करती है ये इलीगल तो नहीं है, ये लीगल है, आप स्पाई कर सकते हैं किसी भी कंट्री के ऊपर किसी भी तरीके से। बट ये एथिकल है या नहीं, ये डिस्कशन का पार्ट है। आप क्या सोचते हैं इसके बारे में, ये सही था या गलत था, आपका क्या सोच है, पर्टिकुलर कमेंट बॉक्स में लिख के हमें ज़रूर बताइएगा। अब ये मैटर Denmark और यूरोपियन कंट्री के ऊपर आ गया है। अब ये दोनों यूरोपियन कंट्रीज जो है Denmark के लिए इसको निगेटिव लेके चल रही है Denmark के ऊपर। Thank you दोस्तों, ये न्यूज़ निकल के आ रही थी, मैंने आपके साथ डिस्कस किया। Thank you. Gyan Niti toward success YouTube channel को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए एंड शेयर कीजिए। बेल आइकन को जरूर दबाइएगा जिससे कि आपको नए वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। Thank you.